हालो दोस्तों यह LED लाइट है देख सकते हो दोनों खराब हो गिया है तो एक बाद चेक करके देख लेगा ठीक है तो पहले सीरीज में चेक कर लेगा दोस्तों सीरीज लेंब से डेस्ट कर लेगा ठीक है देख सकते हैं ज्यादा ब्राइटनेस नहीं है और इसमें इस लाइट में एक बाद चेक कर लेगा इसमें तो और नहीं हो रहा है ठीक है हलका सा डिम डिम जल रहा है तो इसको खोल लेगा पहले पहले ही यह बड़ा देख लेगा यह इसमें छोई स्क्रूप दिया है यह दो आइसी लागा हुआ है इतर पे और यह ब्रीज रेक्टिफायर है ठीक है अट के कि में चे का लंच में बस्तिफ़न आनकंवाम केक्टिफायर अलेकर मश्क्रा साफ देख लेगा इसमें आपी मर्ण आयप दो पहले देख लेगा यहां इसमें ऐसे काला हो गया में नहीं ठीक है किसे में काला जाए सा दाग नहीं है ठीक है देख सकते हो एक बार LED टेस्टार से चेक कर लेगा ठीक है हो सकता है इंटर्नाली खराब हो दोस्तों यह जो यह है LED टेस्टार है इसी से चेक कर लेगा देख सकते हैं 300 वोल्ड आगिया है तो अभी चेक कर लेगा ठीक है तो यह वाला माइनस वाला है और यह रेड़ वाला प्लास है तो पहले बीरिज के यह साइट से देखेगा चेक करके आउन हो रहा है कि नहीं देख सकते हैं अभी तो आउन हो रहा है और श्वावे लीडी तो सही है दिखा रहा है दोस्तों यह वाला जो वायर है निकल देगा यह वाला वायर को कानेट कर लेगा यह वाला जो वायर ही इसको कानेट कर लिया है अब यह पावर देखे देखेगा यह ओन हो रहा है कि नहीं कि देख सकते हैं ज्यादा व्राइटनेस नहीं है इसमें अ कि दोस्तों मीटर को एसी में रख देगा साफ सो पचास वोल्ड में ठीक है तो एसी कितना वोल्टेज इंपूट हो रहा है देख लेगा कि दोस्तों पचीज बोल्ड इंपूट हो रहा है इसी लाइन ठीक है अब बीज रेक्टिक फायर के बाद डीसी बन जाएगा तो डीसी में आउटपूट केतना हो रहा है देख लेगा एक बार ये साइड में प्लास है इस साइड में माइनस है ठीक है देख सकतों वान हांडरेट नाइटि फॉर होल्ड आउटपूट हो रहा है ठीक है मिटर में देख सकते हैं अभी यह जो माइनस वाला लाइन है प्लास वाला लाइन तो यह जो LED है LED पे आया है और माइनस वाला लाइन डाइरेक्ट यह रेजिस्टेंस से होते हुए इस IC पे गिया है IC से आउटपूट होके इस LED पे गिया है अर सब LED सीरीज में कनेट है ठीक है तो IC के बाद केतना वोल्टेज आउटपूट हो रहा है जिए चेक कर लेगा देख सकते हैं 110 वोल्ट आउटपूट हो रहा है ठीक है तो यह जो IC है IC खरब है इसलिए ऐसा पॉबल्म हो रहा है बीच मिच में और न हो जा रहा है तो यह IC खरब है इसलिए ऐसा पॉबल्म हो रहा है ठीक है तो IC को निकाल देगा पहले अब झाल झाल देख सकते हैं दोस्तों पूरा क्लियार हो गया है ठीक है दोस्तों ऐसा मोडूल मिलता है मार्केट में आप लोगों को 10 से 15 रुपिया तक मिल जाता है मार्केट में देख सकते हैं इसमें ज्यादा पोटेक्शन दिया हुआ है रेजिस्टेंस एमो भी लगा हुआ है और इस बाला मोडूल में ज्यादा पोटेक्शन नहीं है लेकिन तभी भी अच्छा काम करता है ठीक है तो ऐसा मोडूल आप इधर पर लगा सकते हो ठीक है तो एक में लगा के दिखा रहा हूँ दोस्तों यह जो बीज लागा हुआ था इसको भी निकाल दिया है ठीक है अब यह जो मोडूल है इधर से इनपुट है और इधर से प्लास मैनस आउटपूट है ठीक है तो कैसे समझो के यह जो बड़ा बड़ा कैपसिटर है और इसमें इसके नीचे पर देख सकते यह अब देख सकते हैं और इस कैपसिटर चार्सो पैचाज़़ोल का कैपसिटर है इधर से इनपुट होगा और इधर से आउटपूट होगा तो आउटपूट प्लास मैनस से इसे कनेट करने परेगा तो यह जो रेड वाला है यह प्लास का लाइन होगा और यह जो leg बड़ा है यह minus का होगा ठीके यह RET ॉऒ जो है Plus का है और यह जो white वाला है यह・・・ ध्रीक दोस्तों यह एधर करने परेंगा इनिकाल के गे माडूल में तो इधर से AC लाइन इन्पुट होगा और इधर से डीसी लाइन आउटपुट होगा ठीक है तो एक सिलिप एधर पर कनेक्ट लगा लेगा इधर पर वायर में क्यूंकि वायर कट ना जाए इसलिए इधर पर देख सकते हो न्यूटल और लाइन लिखा हुआ है तो इधर पर इसमें प्लास और माइनस कनेक्ट कर देगा ठीक है इस साइड में देख सकते हो यह जो लाइन है गिया है माइनस के तरफ गिया है और यह जो लाइन है गिया है प्लास के तरफ ठीक है तो इधर पर दो बायर देखे जामपर कर देगा ठीक है इधर पर जामपर मार देने से हो जाएगा इधर से माइनस लाइन जाएगा इधर से प्लास लाइन जाएगा ठीक है और यह जो प्लास लाइन है अंदर से जाके यह इस एलीडी पर गिया है और माइनस का जो लाइन है इधर से यह जाके असवाब एलीडी सीरीज में करेंट है ठीक है तो इस रेजिस्टेंस पे गिया है इस रेजिस्टेंस पे जाके इस वाला पॉइंट में गिया है और इस पॉइंट से गिया है इस LED पे गिया है माइनस में ठीक है तो यह जो पॉइंट है इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट में एक जामपर करने पड़ेगा तरसे लेकर उधर तक एक जामपर मार देगा देख सकते हैं दोस्तों इधर से इधर तक एक जामपर मार दिया है तो यह जो लाइन है इस LED पर चला गिया है ठीक है और यह जो मॉडूल है यह रेड़ वाला जो लाइन है यह प्लास का होगा रेड़ वाला जो वायर है यह प्लास का है और हुआट वाला जो है माइनस का है ठीक है कि देख सकते हो दोस्तो कि जामपर मार दिए यह फ्राइब यह का है तो मीटिक कर दिया है यह जो वाइब वाला है माइनस है तो माइनस में जांपर मार के कनेट कर दिया है और इधर पर एक इधर से इधर तक एक लाइन को जांपर मार दिया है ठीक है देखो दोस्ता दोस्ता दोस्तो वीडियो अच्छा लगते चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को एक लाइक कर देना